नवरत्न क्या क्या है नवरत्न के संकर जी मोती माणिक्य बैदूर्य गोमेद हीरा मूगा पदमराग और नीलम श्महपुराण में इनका अद्वुत ढंक से बड़न किया गया है मुक्ता प्रवाल गोमेद हा बज्राणी नवरत्नकम इन नवरत्न है इस नीलम रक्तम चबेदूर्य हां स्यामम मारकतम तथा मुक्ता प्रवाल गोमेद हा वज्राणी नवरतनकम इन नौ प्रकार के नवरतन के जो संकरजी है ये बड़े प्रभाब साली है इसमें जो मोती के सिवलिंग हैं ये तत्काल सांती प्रदानित करते हैं अभ्यक्ति क्रोध को जीत लेता है क्रोध के उपर काबू कर लेता है इतना बड़ा प्रभाब है मोती के सिवलिंग का ये नवरतन में मोती आता है मोती का जो सिवलिंग है ये है तत्काल सांती प्रदानित करता है घर में किसी भी प्रकार का कले है बंती नहीं है जगडा है मोती के सिवलिंग भले ही आपके हां नरमदेश्वर हैं, भगवार नरमदेश्वर एक से अनेक अपने घर में रख सकते हैं, लेकिन और धातुओं के जो सिविलिम हैं, यह साम की वीडियो में आपके पास तक पहुचाएंगे बात, शाम को साथ बजे, यह और धातुओं के हैं, वो एक ही एक सि एक उसका अंग है वो, और इसके द्वारा यस प्राप्त होता है, बहुत मान मिलता है, वैदुर्य के जो सिविलिंग हैं, वो लंबी आयू देते हैं, कहीं यह कह दिया गया है कि जनम पत्री में उम्र कम हैं, आयू कम हैं, तो उसके लिए जो वैदुर्य के जो सिविलिंग हैं वैदूरिया ये नवरत्में से ही एक है वैदूरिया ऐसे संकर जी के पिंडी पर महारुद्रावशे करने से लंबी आयू प्राप्त होती है ये लंबी आयू को देने वाले हैं और ये बड़े अद्वत हैं अपने आप में उसके बाद में गोमेद गोमेद के शंकर जी भी बड़े प्रभावी हैं गोमेद के शंकर जी पर अवशे करने से कंट खुल जाता है बानी अद्वत हो जाती है बानी अद्वत क्या हो जाती है वानी सिद्ध हो जाती है मुह से जो बोल दिया जावे वो सिद्ध हो जाता है यह है गोमेद के संकर जी का यह प्रवाव है वानी का वर्चस्व प्राप्त हो जाता है ये शबरी वादें से महाप्राण में लिखी है ये कोई वार की वाद नहीं है बाणी मदूर हो जाती है बाणी की करकस्ता समात्त हो जाती है ये गोमेद के शंकर जी का प्रवाव है और धीरा हीरे के जो संकरजी है जिसको आप डाइमेंड भी बोलते हैं ये संपत्ती देने वाले है ये शंपत्ती देने वाले है हीरा और मुगा के जो संकरजी है वो जमीन देने वाले है जमीन, मकान, दुकान ये मुगा के संकरजी का ये प्रवाब है फिरह पदमराग पदमराग तो राजनीती में सफलता दे देते हैं और जो नीलम के जो संकरजी हैं वे ग्रहों की सांती में बहुत आगए कभी किसी ने ये कह दिया है कि तुमारे उपर ग्रहों की पृतकुलताए राओ और केतु और ये वो सब दिकत कर रहे हैं परिशान कर रहे हैं तो नीलम का श्टोन आता है और उसके संकरजी भी आते हैं बने हुए और नीलम के संकरजी हैं तो वह ग्रहों की अनकुलता पृतकुलता को अनकुलता में बदल देते हैं ये इनका बहुत बड़ा प्रवाब है